Last video में हमने कवर किया था कि जो सोर्सेस ऑफ लॉ है उसे हम किस तरीके से क्लासिफाई कर सकते हैं, जिसके अंदर हमने सामन की थ्योरी को भी देखा था, साइड बाय साइड कीटॉन के क्लासिफिकेशन को भी देखा था। इस वीडियो में हम कवर करेंगे precedent as a source of law, the doctrine of stare decisis, doctrine of res judicata, ratio decidendi obiter dicta, types of precedents, legislation as a source of law, types of legislation, custom as a source of law and types of customs. Judicial precedents का मतलब होता है वो डिसीजंस जो कि कोर्ट के द्वारा दिए जाते हैं अलग-अलग केसेस में। जब भी कोई जुडिशियल डिसीजन सामने आता है तो उसमें लीगल प्रिंसिपल्स होते हैं जो कि सबऑर्डिनेट कोर्ट्स के ऊपर बाइंडिंग होते हैं। अगर किसी कोर्ट के द्वारा डिसीजन दे दिया जाता है तो उस कोर्ट की सबऑर्डिनेट कोर्ट को उस डिसीजन को मानना होगा, और अगर सबऑर्डिनेट कोर्ट के सामने इसी टाइप का कोई केस आता है तो सबऑर्डिनेट कोर्ट को भी यही डिसीजन देना होगा। इंडिया के कुछ इन्फ्लुएंशियल जुडिशियल प्रेसिडेंट्स में से एक है Kesavananda Bharati versus the state of Kerala 1973। इस केस के द्वारा जो बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्रिन है उसे इंट्रोड्यूस किया गया था भारत में। इसमें बताया गया था कि जो फंडामेंटल फीचर्स हैं इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के उन्हें बदला नहीं जा सकता है। Gyan Kaur versus the state of Punjab 1996। इस केस में बताया गया था कि जो राइट टू डाई है वो आर्टिकल 21 ऑफ द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के स्कोप में नहीं आती है। कोर्ट के द्वारा बताया गया था कि हर व्यक्ति को right to die with dignity दिया जाना चाहिए। कोर्ट के द्वारा इस बात को भी बताया गया था कि right to die in a dignified manner और right to die in an unnatural way, ये दोनों में अंतर होता है। Maneka Gandhi versus the union of India 1978। Court के द्वारा बताया गया था कि जो सेक्शन 10(3C है पासपोर्ट्स एक्ट 1967 का, वो वॉइड है क्योंकि वो वायलेट करता है आर्टिकल 14 और 21 ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को। Indira Sawhney versus the union of India 1992। इस जजमेंट के द्वारा तय किया गया था कि बैकवर्ड क्लासेस को 50% रिजर्वेशन प्रोवाइड किया जाएगा। साथ ही साथ कोर्ट ने यह भी बताया था कि क्लासिफिकेशन करते टाइम कि कोई क्लास बैकवर्ड क्लास है या नहीं है, इसे देखते वक्त हम सिर्फ इकोनॉमिक बैकवर्डनेस की तरफ नहीं देखेंगे, बाकी और भी क्राइटेरियाज होते हैं जिन्हें देखकर ये डिसाइड किया जाएगा कि कोई पर्टिकुलर कास्ट या क्लास बैकवर्ड है या नहीं है। The doctrine of stare decisis. Judicial precedents की जो अथॉरिटी है वो डॉक्ट्राइन ऑफ स्टेयर डेसिसिस पे बेस्ड है। जो टर्म है स्टेयर डेसिसिस, इसका मतलब होता है कि ऐसी किसी चीज़ को डिस्टर्ब ना किया जाए जो कि अनडिस्टर्ब्ड हो। दूसरे शब्दों में कहा जाए तो हम ये कह सकते हैं कि प्रेसिडेंट्स जो कि काफ़ी टाइम से फॉलो किए जा रहे हैं उन्हें अब डिस्टर्ब नहीं किया जाना चाहिए और उन्हें वैसा ही चलने देना चाहिए जैसा कि वे चलते आ रहे हैं। डॉक्ट्रिन ऑफ रेस जुडिकेटा, जो टर्म है रेस जुडिकेटा उसका मतलब होता है सब्जेक्ट मैटर एडजज्ड। ये डॉक्ट्रिन बताता है कि अगर एक बार कोई लॉ सूट डिसाइड कर लिया जाता है तो यहाँ पर पार्टीज़ फिर दोबारा उसी इशू को लेकर कोर्ट में नहीं आ सकती है और तब तक नहीं आ सकती है जब तक कि जो केस है उसमें कुछ नए मटेरियल फैक्ट्स डिस्कवर ना हो चुके हों। अगर कोई ऐसी बात रह जाती है जो कि प्रीवियस सूट में भी डिस्कस की जा सकती थी पर मिस हो गई थी, तो यहाँ पर फिर पार्टी दोबारा इस केस को ओपन करवा के उन चीज़ों को डिस्कस नहीं कर सकती है। अगर ऐसी बात है कि कोई नया मटेरियल फैक्ट यहाँ पर जुड़ा है तब ये केस वापस से आ सकता है, पर अगर कोई ऐसी बात है जो कि ऑलरेडी एग्जिस्ट करती थी तो फिर इस केस को दोबारा शुरू नहीं किया जाएगा। रेशो डेसिडेंडी, सामन के अनुसार प्रेसिडेंट एक जुडिशियल डिसीजन है जिसमें अथॉरिटेटिव एलिमेंट है रेशो डेसिडेंडी। रेशो डेसिडेंडी का मतलब होता है रीज़न फॉर द डिसीजन। जब भी जज के समक्ष कोई केस आता है डिसाइड करने के लिए, तब जज को यहाँ पर अपना डिसीजन देना होगा, भले ही फिर यहाँ पर कोई भी स्टैट्यूट या फिर प्रेसिडेंट मौजूद ना हो जो कि इस केस में हेल्प कर सके। ऐसे डिसीजन को जो प्रिंसिपल गवर्न करता है उसे हम कहते हैं रेशो डेसिडेंडी। ऑबिटर डिक्टा, जो टर्म है ऑबिटर डिक्टा उसका मतलब होता है mere say by the way. ये जो टर्म है वो यूज़ की जाती है ऐसे स्टेटमेंट्स ऑफ लॉ के लिए जो फ़िलहाल इस केस में रिक्वायर्ड नहीं है। जज के द्वारा जब डिसीजन दिया जाता है तो कुछ लीगल प्रिंसिपल्स को हाइपोथेटिकल सिचुएशन पर भी अप्लाई किया जाता है। ये जो प्रिंसिपल्स होते हैं इनका काफ़ी हद तक कोई इम्पैक्ट या अथॉरिटी नहीं होती है। इसके बावजूद भी जो सबऑर्डिनेट कोर्ट्स होते हैं वो बाउंड होते हैं इन प्रिंसिपल्स को अप्लाई करने के लिए। Types of precedents, authoritative and persuasive. Authoritative precedents वो प्रेसिडेंट्स होते हैं जिन्हें फॉलो किया जाना होता है सबऑर्डिनेट कोर्ट के द्वारा, भले ही फिर वो उसे अप्रूव करें या ना करें। परसुएसिव प्रेसिडेंट्स वो प्रेसिडेंट्स होते हैं जो कि बाइंडिंग नहीं होते हैं जजेस पर। अथॉरिटेटिव प्रेसिडेंट्स दो टाइप्स के होते हैं, एब्सोल्यूट अथॉरिटेटिव और कंडीशनल अथॉरिटेटिव। जो एब्सोल्यूट अथॉरिटेटिव प्रेसिडेंट्स होते हैं वो एब्सोल्युटली बाइंडिंग होते हैं सबऑर्डिनेट कोर्ट्स पर और उसे ओबे करना ज़रूरी होता है। पर जो कंडीशनल अथॉरिटेटिव प्रेसिडेंट होते हैं उन्हें अगर जज चाहे तो वो रीज़न बता दें और उसे अप्लाई करने से मना कर सकते हैं। Original and declaratory precedents. Declaratory precedents वो प्रेसिडेंट्स होते हैं जिन्हें सिर्फ सिंपली डिक्लेयर कर दिया जाता है और वो ऑलरेडी एक किसी पुराने जजमेंट में एग्जिस्ट करते हैं, पर जो ओरिजिनल प्रेसिडेंट्स होते हैं वो एक नए लॉ को बनाते हैं। Legislation as a source of law. Legislation का मतलब होता है वो रूल्स और लॉज जो कि इनैक्ट किए जाते हैं legislative organ of the government के द्वारा। लेजिस्लेशन सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट सोर्सेस में से एक है जब हम बात करते हैं sources of law in jurisprudence. जो शब्द है लेजिस्लेशन उसे डिराइव किया गया है वर्ड लेजिस और लेटम से। लेजिस का मतलब होता है लॉ और लेटम का मतलब होता है making. Types of legislation. According to Salmond, legislation को टू कैटेगरीज में डिवाइड किया जा सकता है, सुप्रीम लेजिस्लेशन और सबॉर्डिनेट लेजिस्लेशन। यहाँ पर जो लॉ मेकिंग बॉडी है उसका पावरफुल होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। लॉ मेकिंग बॉडी के पास में इस हद तक पावर होनी चाहिए कि अगर उस बॉडी के द्वारा कोई कानून बना दिया जाता है तो उस कानून को फिर ख़त्म ना किया जा सके और साथ ही साथ उसे फिर मॉडिफाई भी ना किया जा सके। इंडियन पार्लियामेंट को हम एक सॉवरेन लॉ मेकिंग बॉडी नहीं कह सकते हैं क्योंकि जो लॉज इंडियन पार्लियामेंट के द्वारा पास किए जाते हैं उन्हें कोर्ट में चैलेंज किया जा सकता है। ब्रिटिश पार्लियामेंट को हम एक सॉवरेन लॉ मेकिंग बॉडी कह सकते हैं क्योंकि जो लॉज ब्रिटिश पार्लियामेंट के द्वारा पास किए जाते हैं उन्हें कोर्ट में चैलेंज नहीं किया जा सकता है। सबॉर्डिनेट लेजिस्लेशन, ऐसे लेजिस्लेशंस जो कि सबॉर्डिनेट लॉ मेकिंग बॉडी के द्वारा इनैक्ट किए जाते हैं, ऐसे लेजिस्लेशंस को सबॉर्डिनेट लेजिस्लेशन कहा जाता है। जो सबॉर्डिनेट लॉ मेकिंग बॉडी है वो अपनी अथॉरिटी को सॉवरेन लॉ मेकिंग बॉडी से डिराइव करती है। Custom as a source of law. Custom का मतलब होता है वो कोड ऑफ कंडक्ट जिसे अप्रूवल मिलता है कम्युनिटी से, जहाँ पर वो कोड ऑफ कंडक्ट फॉलो किया जाता है। अगर हम पहले समाज की बात करें तो यहाँ पर ऐसा कोई इंस्टीट्यूशन नहीं था जिसको लोग एक अथॉरिटी की तरह कंसिडर करें और उसकी बात मानें। इसलिए लोगों ने ग्रुप बनाना स्टार्ट कर दिया जिससे फेयरनेस, इक्वालिटी और लिबर्टी को मेंटेन किया जा सके। लोगों के द्वारा कुछ रूल्स को डेवलप कर लिया गया जिसके बेसिस पे वे डिसीजन लेने लगे। लोगों ने धीरे-धीरे रिकग्नाइज़ करना स्टार्ट किया ट्रेडिशंस को और रिचुअल्स को जो कि कम्युनिटी में प्रैक्टिस किए जा रहे थे, और उसे देखते हुए लोगों के द्वारा एक सोशल रेगुलेशन तैयार किया गया। अगर हम भारत की बात करें तो लॉज जो कि मैरिज और डिवोर्स से रिलेटेड होते हैं वो यूजुअली कस्टम्स से ही डेवलप करके लॉज बने हैं। ऐसी काफ़ी सारी कम्युनिटीज़ हैं जो कि शेड्यूल्ड ट्राइब्स को बिलोंग करती हैं और उनके मैरिज रिलेटेड कस्टम्स कुछ अलग ही होते हैं। और इस वजह से जो सेक्शन टू सब सेक्शन टू है हिंदू मैरिज एक्ट 1955 का, उसमें से शेड्यूल्ड ट्राइब्स को एग्जेम्प्ट किया गया है। Types of customs. Customs without a binding obligation. ऐसे कस्टम्स जो कि सोसाइटी के द्वारा फॉलो किए जाते हैं पर जो कि लीगली बाइंडिंग नहीं होते हैं, ऐसे कस्टम्स को customs without a binding obligation कहा जाता है। कस्टम्स जैसे कि क्लोथिंग, मैरिज एटसेट्रा, अगर इन कस्टम्स को फॉलो नहीं किया जाता है तो आपका सोशल बॉयकॉट किया जा सकता है, पर इसका मतलब ये नहीं है कि आपको कोई लीगल कॉन्सिक्वेंस भी भुगतना पड़ेगा। Customs with a binding obligation, ऐसे कस्टम्स जिनका कोई रिलेशन नहीं होता है सोशल कन्वेंशन से या फिर ट्रेडिशन से, ऐसे कस्टम्स जो कि लॉ के द्वारा बाइंडिंग होते हैं, ऐसे कस्टम्स को customs with a binding obligation कहा जाता है। कस्टम्स विद बाइंडिंग ऑब्लिगेशन दो टाइप्स के होते हैं, लीगल कस्टम्स और कन्वेंशनल कस्टम्स। लीगल कस्टम्स वो कस्टम्स होते हैं जो कि एब्सोल्यूट होते हैं, इन्हें मानना ज़रूरी होता है और अगर इन्हें नहीं माना जाता है तो फिर लीगल कॉन्सिक्वेंसेस भुगतने पड़ते हैं। लीगल कस्टम्स भी दो टाइप्स के होते हैं, जनरल कस्टम्स और लोकल कस्टम्स। जनरल कस्टम्स वो कस्टम्स होते हैं जिन्हें एनफोर्स किया जाता है थ्रू आउट द टेरिटरी, और लोकल कस्टम्स वो कस्टम्स होते हैं जिसे पर्टिकुलर लोकेलिटी में ही फॉलो किया जाता है। कन्वेंशनल कस्टम्स वो कस्टम्स होते हैं जिन्हें एनफोर्स किया जाता है सिर्फ एक्सेप्टेंस पर एक अग्रीमेंट के द्वारा। ये जो कस्टम है ये उन्हीं लोगों पर लागू होगा जो उस अग्रीमेंट का पार्ट है। कन्वेंशनल कस्टम्स भी दो टाइप्स के होते हैं, जनरल कन्वेंशनल कस्टम्स और लोकल कन्वेंशनल कस्टम्स। जो जनरल कन्वेंशनल कस्टम्स होते हैं उन्हें through out the territory practice किया जाता है, और जो लोकल कन्वेंशनल कस्टम्स होते हैं वो एक पर्टिकुलर एरिया तक ही रेस्ट्रिक्टेड रह जाते हैं।